MetabolismoTV में आपका स्वागत है, आपके मेटाबॉलिज्म और स्वास्थ्य के बारे में सही जानकारी का स्रोत, कैंसर का मेटाबॉलिज्म। मैं फ्रैंक सुआरेज़ हूं, मोटापा और मेटाबॉलिज्म के विशेषज्ञ। मैं आपके साथ डेटा साझा करना चाहता हूं जिसे मैंने यहां और वहां इकट्ठा किया है। कभी-कभी किसी को जानकारी इकट्ठा करने की आदत हो जाती है और सब कुछ सामंजस्यपूर्ण हो जाता है और सब कुछ समझ में आता है। यह पूर्णता के रूप में जाना जाता है। मैं कभी-कभी असंबंधित चीजों की जांच करता हूं, नहीं, और मैं उपयोगिता नहीं देख रहा हूं, लेकिन फाइल करता हूं, सुरक्षित करता हूं, लिखता हूं और इसे अन्य रूपों में, क्योंकि ये मुझे रोचक वैज्ञानिक डेटा लगता है और भुगतान किया गया है ना। वह सब सेंट जमा करना थोड़ा है और अचानक एक डेटा आता है जो सब कुछ संरेखित करता है और वाह, और प्रकाश आता है ना, समझ आती है। मैं कैंसर के मेटाबॉलिज्म के बारे में थोड़ा बात करना चाहता हूं। थोड़ी देर बोर्ड पे जा रहा हूं समझने के लिए। मेटाबॉलिज्म सभी को परिभाषित किया जाता है और इसे मेटाबॉलिज्म की शक्ति और मधुमेह के बिना समस्या में भी परिभाषित किया जाता है, क्या नहीं? मेटाबॉलिज्म उन सभी परिवर्तनों, गतियों और क्रियाओं को परिभाषित करता है जो आपके शरीर को खाद्य पदार्थों को ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए करता है ताकि आप जीवित रह सकें। क्या यह मतलब है कि जो आप करते हैं, जो आपके शरीर को आपके खाने के साथ करते हैं, वह खाद्य पदार्थों को ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए एक ईंधन की तरह होते हैं, वही है जिसे अवयविकी कहा जाता है। मेटाबॉलिज्म जहां वास्तव में होता है, मेटाबॉलिज्म सही है ना? मेटाबॉलिज्म, और हम मेटाबॉलिज्म टीवी में हैं बेशक, तो जहां होता है वह सेल के अंदर होता है, यहां पर अंदर होता है और यहां देख सकते हैं। यानी अगर आपका शरीर गर्म है तो यह इसलिए है कि आप जीवित हैं, क्योंकि अगर आप मरे हुए होते तो ठंडा होता। मेटाबॉलिज्म कोशिकाओं में होता है। कोशिकाओं के अंदर जो एक छोटा किला है वहां एक हिस्सा होता है जिसे माइटोकॉन्ड्रिया कहा जाता है, जहां ऊर्जा उत्पन्न होती है और उस ऊर्जा को एटीपी कहते हैं, जिसे अंग्रेजी में एडेनोसाइन ट्राइफॉस्फेट या एडेनोसाइन त्रिफॉस्फेट कहा जाता है। वह ऊर्जा जिसे एक रूप में व्यक्त किया जाता है वह हैताप है। उदाहरण के लिए आप देख सकते हैं कि एक व्यक्ति जो बहुत बड़ा हो गया है, मैक्सिको में कहते हैं वृद्ध और प्यूर्टो रिको में कहते हैं बहुत बड़ा हो गया है। वह जब शरीर बहुत बड़ा होता है तो वह ठंडा होता है, और ये इसलिए होता है क्योंकि जब सेल के आग बुझते हैं तो शरीर ठंडा होता है। इस प्रकार शरीर का ठंडा होना सेल के आग बुझने के कारण होता है और यह गर्मियों में विशेष रूप से महत्वपूर्ण होता है। वास्तव में आप एक बहुत बूढ़े व्यक्ति का तापमान थर्मामीटर के साथ ले सकते हैं और आपको पता चलेगा कि वह एक नवजात शिशु से काफी ठंडा होता है जो हमेशा जैसे वह ओवन से निकलते होता है। तो मेटाबॉलिज्म सेलों के अंदर होता है। अब वह मेटाबॉलिज्म जैसा कि है, यह शरीर के द्वारा उन आहारों को ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए जो कुछ भी करता है, लेकिन क्या होता है?
कोशिकाएँ अंदर मेटाबॉलिज्म रखती हैं, अंदर ही मेटाबॉलिज्म होता है ना। अब कैंसर के बारे में थोड़ी देर बात करें। मैं कैंसर के विशेषज्ञ नहीं हूँ, मैं केवल टेक्स्ट रीराइटर हूँ। मुझे गर्व है कि मैं प्योर्टो रिको विश्वविद्यालय के दो प्रतिष्ठित शोधार्थियों डॉ माइकल गोंजालेज और डॉ जॉर्ज मिरांडा माजारी के साथ शोध कार्य साझा करने का सौभाग्य है, जिनके साथ हम मेक्सिको के कोआहुइला विश्वविद्यालय के साथ अध्ययन कर रहे हैं। हम ओबेसिटी, मधुमेह के नियंत्रण के अध्ययन कर रहे हैं और ये चिकित्सक शोधार्थी वास्तव में विद्यावान हैं। ये एक बहुत महत्वपूर्ण और गर्व का क्षण है। मैं इस साझा कार्य को अग्रसर रखने के लिए अत्यंत प्रेरित हूं। मैं एक स्वतंत्र अध्ययनकर्ता की तरह हूं, क्योंकि मैं मोटापा और मधुमेह के अवशोषण के मेटाबॉलिज्म में लगा हुआ हूं और वे कैंसर के मेटाबॉलिज्म में लगे हुए हैं। लेकिन जब हम मिले तो उन्हें मेरे काम में बहुत रुचि हुई और मुझे भी उनसे सीखने में रुचि हुई। तो हमने एक अनुसंधान समूह का गठन किया है जहां हम मासिक रूप से मिलते हैं और विभिन्न नैदानिक अध्ययन कर रहे हैं, जो बाद में डायबिटीज सिन प्रॉब्लम्स नामक पुस्तक प्रकाशित करने की ओर ले गए, जहां हमने देखा कि अपने मेटाबॉलिज्म को नियंत्रित करके डायबिटीज को नियंत्रित किया जा सकता है। इसीलिए इस पुस्तक का नाम डायबिटीज सिन प्रॉब्लम्स है। मेटाबॉलिज्म को सुधार कर डायबिटीज को नियंत्रित कर सकता है और अन्य बीमारियों को भी, जैसे कैंसर, ध्यान दें। मैंने इन डॉक्टरों से बहुत कुछ सीखा है और मुझे उनके साथ साझा करने का गर्व है। वे कैंसर के अनुसंधान कर रहे हैं, 12 या 15 साल से अधिक समय से कैंसर का अध्ययन कर रहे हैं और प्यूर्टो रिको विश्वविद्यालय के लिए काम कर रहे हैं और विज्ञान के प्रमुख अखबारों और जर्नल्स में आधिकारिक लेख प्रकाशित करते हैं, जिन्हें अंग्रेजी में कहते हैं। क्या मैंने उदाहरण के रूप में वे देखा है जो मुझसे बात करते हैं कि कोशिका, सही है ना? वह चीज जिस पर हम सहमत थे वह है कि कोशिका अंतर्वाहिनी जो होता है वही होता है। अब जब कैंसर होता है तो कोशिका में पहले से ही एक बदला हुआ अवशोषण होता है। कैंसर कोशिकाएँ सामान्य नहीं होती हैं, वे बहुत असामान्य होती हैं। वास्तव में स्वस्थ कोशिका ग्लूकोज का उपयोग करती है और जब ग्लूकोज आता है तो उसे जला देती है। यह जलन उत्पन्न करता है और इससे एक स्वस्थ कोशिका उत्पन्न होती है। कुल 30 उत्पन्न होती है। प्रति ग्लूकोज मॉलिक्यूल 32 एटीपी उत्पन्न होते हैं। एटीपी ऊर्जा सेल द्वारा उत्पन्न की जाती है और यह ऊर्जा का एक महत्वपूर्ण स्रोत है क्योंकि सेल ऊर्जा की मुद्रा है। एटीपी ऊर्जा मुख्य ऊर्जा स्रोत है। तो हर ग्लूकोज मॉलिक्यूल जब सेल इसे प्रोसेस करता है 32 एटीपी उत्पन्न करता है, जो ऊर्जा की इकाइयां हैं जो शरीर के स्वास्थ्य और गतिविधि को बनाए रखती है। अब जब कोशिका कैंसर होती है तो यहां आने वाली ग्लूकोज जलती नहीं है, बल्कि ये जगह बनाती है। कोशिका कैंसर रोगी ग्लूकोज को जलते हुए नहीं देखते हैं। फर्मेंटा का मतलब होता है कि जब आप शराब बनाते हैं तो वह सड़ जाती है, ठीक है। मुख्य रूप से फेरमेंटेशन इतनी अप्रभावी होती है कि दो बनाने के बजाय। दूसरे शब्दों में उसने तीस खो दिए, लेकिन यह नहीं है कि वह केवल दो बनाता है, इसलिए वह अट्ठाईस खो दिए।
और यह भी एक चीज बनाता है जिसे लैक्टेट कहा जाता है, और इस लैक्टेट को प्रसंस्करण करने के लिए शरीर को अन्य आठ एटीपी का उपयोग करना होता है। क्या यह इसका मतलब है कि इसलिए आप देखते हैं कि कैंसर वाले व्यक्ति टूट जाते हैं, एक कैटेसिस बनाते हैं जो कि टूट जाते हैं, यानी व्यक्ति कमजोर हो जाता है, यानी उसका शरीर टूट जाता है। यह प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है। शरीर केवल कम ऊर्जा नहीं उत्पन्न करता, बल्कि दो उत्पन्न करता है जबकि कैंसर होता है। यह असामान्य कोशिका है, यह असामान्य अवयव है, बल्कि अन्य आठ एटीपी भी उपयोग करने की आवश्यकता होती है जिन्हें अभी तक क्षतिग्रस्त नहीं किया गया था, ताकि फेरमेंटेशन के असंगत प्रसंस्करण के कारण उत्पन्न हुए सभी लैक्टेट को प्रोसेस कर सकें। ठीक है, तो कैंसर की समस्याओं में से एक है ना, और इसे अपने दोस्त ऑटो वारहोल ने परीक्षण किया, जिन्हें उनके खोज के लिए नोबेल पुरस्कार मिला है कि कैंसर हमेशा एक एसिडिक वातावरण में होता है जहां ऑक्सीजन की कमी होती है। जब एक अम्लीय माहौल होता है तो वह ऑक्सीजन की कमी होती है, क्योंकि अम्ल ऑक्सीजन को नष्ट करता है। तो ऐसा कोई कैंसर नहीं है जो ज्यादा ऑक्सीजन वाले वातावरण में होता है। कैंसर वातावरण में होता है जिसे एनारोबिक कहते हैं। जो ऑक्सीजन नहीं उपयोग करता है वह फर्मेंटेशन है, जब जलन नहीं होती है तो ये वहां ऑक्सीजन नहीं होता है, और अगर जलन नहीं होती है तो शरीर को जीवित रहना होता है, जो फर्मेंट करता है, और यही कारण है कि कैंसर कोशिकाएं करती हैं। कैंसर कोशिकाएं ग्लूकोज के बड़े खाने वाले होते हैं। एक कैंसर कोशिका सामान्य कोशिकाओं से सात गुना तेजी से ग्लूकोज का सेवन करती है। कैंसर की पहचान कैसे की जाती है? सही है ना? वे थोड़ी सी विकिरण के साथ एक ग्लूकोजा डालते हैं और वह सारी ग्लूकोजा रेडिएशन के साथ जहां ट्यूमर है वहां जाती है, क्योंकि कैंसर उसे तेजी से खा रहा है, और फिर उसे एक एक्सरे से प्रकाशित करते हैं और आपको वह प्रकाशित क्षेत्र मिलता है। और क्या प्रकाशित होता है? ट्यूमर। अर्थात यदि आप कैंसर को नियंत्रित करना चाहते हैं तो आपको ग्लूकोज को कम करना होगा। कैंसर में सबसे बुरा काम यह है कि रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट डालना, क्योंकि फिर आप आग में तेल डाल रहे हैं ना। तो एक ऐसी चीज जो कि कैंसर को फैलने से रोकने में सबसे अधिक मदद करती है, उदाहरण के लिए कैंसर होने पर सबसे आम थेरेपी है कि सब्जियों का रस बनाया जाता है। सब्जी के रस और बहुत सारी सब्जियां खाना, जैसे कि सब्जी के रस में पोटेशियम और मैग्नीशियम बहुत होता है, और पोटेशियम और मैग्नीशियम सबसे अधिक अल्कलीन मिनरल होते हैं। यह अम्ल को न्यूट्रलाइज करता है और ऑक्सीजन को शासन करने देता है। क्या नहीं, ये सब्जी खाने से आपको आराम मिलेगा। कई लोगों ने कैंसर नियंत्रण के लिए सब्जी वाले और सलादों के साथ शाकाहारी बनने में सफलता प्राप्त की है ना। तो मुख्य रूप से हम यहाँ कैंसर के मेटाबॉलिज्म की बात कर रहे हैं, लेकिन आप इसे समझ सकते हैं। यहां से मैंने कैंसर के अध्ययन से जानकारी निकाली थी ताकि मुझे पता चल सके कि उत्तेजित और निष्क्रिय सिस्टम क्या होता है, और मैं इसे आपके साथ साझा कर रहा हूं क्योंकि सच्चाई हमेशा जीतती है।